Hello students, brilliant study points में आपका स्वागत है। और इस वीडियो के माध्यम से हम लोग रेशियो एंड प्रोपोर्शंस के कुछ क्वेश्चंस के ट्रिक्स देखेंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं कि अभी नए नए तरीके के एग्ज़ाम्स आ रहे हैं। नए तरीके के एग्ज़ाम्स मतलब अभी देखें शिक्षक के लिए अब बीपीएससी से एग्ज़ाम्स होगा, तो चाहे वो शिक्षक के लिए बीपीएससी से हो या स्टेट हो, सीटेट हो, या फिर एसएससी हो, बैंकिंग हो, रेलवेज हो, किसी के भी जो मैथ पार्ट्स है, जो मैथ सेक्शंस है किसी भी सिविल एग्ज़ाम्स के लिए, तो उनमें जिन तरीकों का मैथ में क्वेश्चंस इस्तेमाल होगा उन सभी को हमने 19 भागों में बांट रखा है, यानी कि 19 चैप्टर्स में बांट रखा है। और चैप्टर वाइज हम जितने भी ट्रिक्स आ सकते हैं सबका कंबाइंड्स सबका कंबाइंड्स है, जितने भी तरीके के ट्रिक्स आ सकते हैं उनका हम ट्रिक्स आपको बता रहे हैं। और अगर आप उस पर प्रैक्टिस करेंगे तो यकीन मानिए कि आप 100% मैथ सेक्शंस में पूरा क्वेश्चंस और सही सही कर पाएंगे टाइम के अंदर, लिमिट टाइम के अंदर। तो चलिए फिर से आपको एक बार इनवाइट करते हैं ब्रिलियंट स्टडी पॉइंट्स में, और आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि चैनल्स को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लें और चैनल्स पे जो भी ट्रिक्स आपको दिखाया जा रहा है उस ट्रिक्स को देखें और उस ट्रिक्स से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस है उसको आप करें और प्रैक्टिस घर पे करें, और जो भी क्वेश्चंस में प्रॉब्लम्स आ रही है उस उसका फोटोकॉपी करें और हमारे व्हाट्सएप नंबर पे आप डाल दें। इसके अलावा आपको एक इन्फॉर्मेशन दे दूं कि यहाँ पे हम ट्रिक्स के द्वारा सॉल्व कर रहे हैं, लेकिन ये क्लासेस फिजिकली चलता है जहाँ डिटेल्स में पढ़ाया जाता है, तो वो कोर्स लंबा होता है, एक साल का होता है, तो उसमें डिटेल्स में सारे पढ़ाए जा सकते हैं। लेकिन अभी हम लोगों को एग्ज़ाम्स जुलाई, अगस्त, सितंबर में देना है, यानी कि एसएससी से लेके और टीचर तक बिहार में जो बीपीएससी से हो रहा है उन तक अगस्त सितंबर में उनका होने का चांसेस है। तो ये तीन महीने जो एग्ज़ाम से टाइमिंग है, तो ये तीन महीने में पूरा डिटेल्स में हम नहीं कर पाएंगे। इसके बावजूद भी आप ठीक से जुड़े रहें और डिटेल्स में पढ़ना चाहते हैं तो हमारे फिजिकल क्लासेस को यानी कोचिंग क्लासेस को ज्वाइन करें, और वहाँ पे ऑफलाइन इंस्टीट्यूशन पे आना पड़ता है और ऑनलाइन के लिए मीट का इस्तेमाल करते हैं और वो पेड क्लासेस है, तो वहाँ आ सकते हैं। चलिए, हमारा थीम है कि इजी ट्रिक्स द्वारा आपको सारे क्वेश्चंस करके दिखाए जाएंगे और उसके साथ साथ आपके नॉलेज में ग्रोथ हो, इसके लिए छोटे से थॉट्स को लेकर बड़े थॉट्स तक हर थॉट्स को आप तक क्लियर किया जाएगा जो भी आप एराइज करेंगे। और ये दोनों आप क्लियर करते हैं तो नेचुरली आपको सक्सेस हंड्रेड परसेंट मिलेगी। तो अभी ये हमारा सेक्शन मैथ का है, तो चलिए मैथ में देखते हैं और आपको उसको जो भी डाउट्स होगा इस उस डाउट्स को हम इसी सेक्शंस में कंप्लीट करेंगे, आपको दिखाएंगे, लेकिन वो आप डाउट क्रिएट करेंगे तब। अब भी हम केवल आपको ट्रिक्स के द्वारा सॉल्व करके दिखाते हैं, उस ट्रिक का इस्तेमाल करके आप सॉल्व कीजिए और आपको जो भी प्रॉब्लम्स आता है उस प्रॉब्लम को हम तक भेजिए, उसको डिटेल्स में हम आपको समझाएंगे। चलिए तो पहले क्वेश्चन पे आते हैं। पहला क्वेश्चन है कि यदि A B C B C C D D, अभी तक तीन का हमने समझाया था कि तीन आएगा तो वो कैसे निकाल लेंगे, लेकिन अभी चलिए पाँच तक हो गया, ए से लेकर ई तक, कोई दिक्कत नहीं है। आप देखिए कैसे कर लेंगे इसको। सबसे पहले आपको क्या करना है, तो आपको सबसे पहला जो काम करना है वो ये देख लेना है कि रेशियो परफेक्ट है कि नहीं, प्रॉपर है कि नहीं, क्योंकि कुछ भी लिख देना रेशियो नहीं होता है, रेशियो प्रॉपर होता है, यानी कि लिस्ट फॉर्म में होता है। ये देखिए यहाँ पे क्या है, सिक्स और नाइन, तो इसमें कॉमन पार्ट्स है एक, एक कॉमन फैक्टर्स है थ्री, तो यहाँ रेशियो ये हो जाएगा टू रेशियो थ्री। यहाँ भी देखिए बारह और सोलह है, इसमें फोर कॉमन फैक्टर्स है, तो यहाँ पे हो जाएगा थ्री रेशियो फोर। अब वही थ्री वाला जो मैंने आपको बताया वही आपको यहाँ भी यूज करना है। वो क्या यूज करना है कि A B C D E लिख देना है, एक दो दो, आ, दो नहीं है तीन चार, और उसके अब यहाँ पे आ गया है दो तीन, तो दो तीन और ये तीन चार हो गया है, तो तीन चार, यानी कि एक लाइन में नहीं लिखना है, उनको ऑर्डर बनाना है कि पहला वाला रेशियो फर्स्ट रो में, दूसरा वाला सेकंड रो में, तीसरा वाला थर्ड रो में, चौथा वाला फोर्थ रो में। और इस तरह से आप करके क्या करेंगे तो पहले तीन के लिए आपका वही प्रोसेस रह जाएगा। क्या इसको यहाँ मल्टीप्लाइड कर दें और ये दो वाला जो है, चार वाला है वो उसको यहाँ मल्टीप्लाइड कर दें। ये मल्टीप्लाइड करने पे यहाँ पे अलग से एक ले लेते हैं बी सी डी, तो जब तीन को एक से करेंगे तो ये हो गया तीन, और दो को चार से करेंगे, ये पहला वाला है दो से तीन हो गया, और दो को चार से करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ये इनको तीन वाला, और इनको इससे करना है तो ये हो जाएगा छः, और इनको इससे कर देंगे तो ये हो गया आठ। अब यहाँ पे आकर एक आपको प्रॉब्लम्स होगी, तो देखिए ये तीन चार और तीन चार ये दोनों कॉमन है, तो ये जो टर्म्स होगा इससे और इससे, ये दो मल्टीप्लाइड करेंगे तो दूसरा निकलेगा। ये ध्यान रखना, बस इतना सा ध्यान रखना कि दो रेशियो अगर मिल रहा है तो फिर एक ही को दोनों से मल्टीप्लाइड करते हैं। तो थ्री और ट्वेल्व करेंगे, थ्री और फोर करेंगे तो ट्वेल्व हो जाएगा, और फोर और फोर करेंगे तो सिक्सटीन हो जाएगा। ये आपका ट्रिक्स है, ये जहाँ कहीं पे भी है आप लगा दें, ये यहाँ पे फोर में है। तो ये ट्रिक्स है, बस ये देखना है। अगर अलग अलग रहता तो फिर आपको ये तीन में जो किए हैं ना, इन तीन को लेकर इन तीनों को करते हैं, यानी तीन से यहाँ पे आता है और बाकी जो बचा हुआ है यहाँ जाता है। कब? जब ये रेशियो कॉमन नहीं होता तब। तो एक ट्रिक्स इसलिए पाँच वाला एक क्वेश्चन उठाया गया कि तीन वाले में आप आसानी से कर लेंगे, लेकिन तीन से आगे निकलेगा तो कुछ कॉमन टर्म्स होगा, उसको आपको निगलेक्ट करके चलना पड़ेगा। तो ये आपका रेशियो हो गया और ये यहाँ ट्रिक्स है। अब यह हमारा मेरा मेरा कहने का मतलब है कि आपको जो ट्रिक्स बताया जा रहा है, क्योंकि यहाँ समय हम कम दे पा रहे हैं और वो आप लोग जानते ही हैं कि चैनल्स अभी ग्रोथ में नहीं है, और ग्रोथ में नहीं है तो बहुत सारा समय हम यहाँ पे वेस्ट नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए जब चैनल से उस पोजीशन पे पहुँचेगा तो हम सारी चीज़ें यहाँ लेकर आएंगे, डिटेल्स भी लेकर आएंगे, अदर सेक्शन जैसे रीजनिंग वाला, रीजनिंग है और लैंग्वेज है, जीएस है, वो सब लेकर हम आएंगे। लेकिन जब चैनल ग्रोथ करेगा तब, अभी फ़िलहाल संभव नहीं है। अभी इन सारी को सब्जेक्ट्स के लिए हमारे पेड क्लासेस में चलना पड़ेगा। चलिए, लेकिन यहाँ भी आपको हंड्रेड परसेंट श्योर कर देते हैं, गारंटी देते हैं कि अगर आपने ट्रिक्स का इस्तेमाल किया और इस तरह के क्वेश्चंस आपके पास बुक्स होगा, उसमें से छांट ले कौन कौन सा इस तरह का क्वेश्चंस है, और एक चैप्टर्स में हम जितने ट्रिक्स बता रहे हैं उससे ज़्यादा ट्रिक्स आने वाला नहीं है। तो अगर ऐसा करते हैं तो फिर आपको कंप्लीट आप तैयार कर पाएंगे। और उसमें भी आपको प्रॉब्लम्स आता है तो जब आप क्वेश्चंस भेजेंगे तो इसी कार्यक्रम में यानी ट्रिक्स में हम बता रहे हैं, लेकिन जब आप क्वेश्चंस भेजेंगे तो उसको पूरे थॉट्स के साथ आपको बनाकर दिखाएंगे। और जहाँ कोई कन्फ्यूजन होगा कि आप वहाँ कंफ्यूज हो सकते हैं कि ऐसा कैसे हो सकता है, तो वो क्वेश्चन हम यहाँ भी डिटेल्स करके आपको एक बार ज़रूर समझाएंगे। तो चलिए, ये पहला था। अब दूसरा, आपको जो भी प्रॉब्लम्स आ रहा है इस ट्रिक्स को लेकर आप इस तरह के क्वेश्चंस कीजिए। प्रॉब्लम्स आ रहा है तो आप हमें वो फोटो करके भेजिए, उस पर हम डिटेल्स में चर्चा करेंगे। चलिए, ये देखिए, अगर इस तरह का आएगा तो क्या होगा, तो आप देख लें कि ये क्या हो रहा है, उल्टा पलटी हो रहा है। यहाँ पे क्या निकालना है वो बाद में निकालना है, पहले यहाँ देख लें। पंद्रह सात सात पंद्रह का रेशियो निकालना है, ठीक है। तो इनको क्या करेंगे, एक बार जोड़ देंगे, एक बार घटा देंगे। तो जोड़े हुए पार्ट्स को ऊपर, यानी कि ये देखो पंद्रह और सात जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा बाईस, और सात तो ये ये भी हो जाएगा बाईस।
ठीक है, और इन दोनों को ऐड करेंगे, कितना हो जाएगा, छियासठ। कटता है इन सबसे, कटता है ना, तो कटा देंगे। और ये बाईस बाईस क्या होगा, ये एक्स था वाई था, मतलब हमारा पहला पार्ट मिलेगा x y is equal to three, ठीक है। और ये माइनस भी किए थे तो माइनस करने पे क्या हो जाएगा, माइनस एट। और यहाँ भी माइनस करना है तो पंद्रह माइनस सात और ये हो जाएगा कितना, बाईस, बाईस हो जाएगा, और सात माइनस पंद्रह आठ हो जाएगा, सॉरी माइनस करेंगे तो आठ, तो यहाँ आठ मिलने वाला है, तो ये कट जाएगा, तो ये माइनस वन यानी कि माइनस वन, तो यहाँ एक्स माइनस वाई। अब हमारे पास है एक्स प्लस वाई और x minus y is equal to three by minus one. फिर वही प्रोसेस करना है, यानी कि एक बार इन दोनों को ऐड करना है। ये भी बटे में ही था, पंद्रह एक्स प्लस सेवन वाई और सेवन एक्स प्लस पंद्रह वाई, ठीक है, उसी से था और उसी से हम लोग निकाला। तो एक बार जोड़ देंगे, एक बार घटा देंगे, रेशियो छोटा हो गया। और वो प्रोसेस को फिर से करेंगे, तो जब इसको जोड़ेंगे तो ऊपर टू एक्स हो जाएगा, आप जोड़ कर देख लीजिएगा, और घटाएंगे तो टू वाई हो जाएगा, और इसको जोड़ेंगे तो ये टू हो जाएगा, घटाएंगे तो फोर हो जाएगा। आप घटा कर देख लेंगे। अब ये टू से टू कट गया और ये तो x y is equal to one by two, तो two x is equal to y, इतना फटाफट करके निकाल लेंगे। इसमें हमने डायरेक्ट डायरेक्ट भी हम रख के निकाल देते हैं, लेकिन ये जैसे मैंने कहा ना कि जिसमें ऐसा लगेगा कि जो ट्रिक्स दूंगा आप उसमें कंफ्यूज हो जाएंगे, उसको मैं पूरे डिटेल्स में नहीं लेकिन शॉर्ट में ही लिखकर बताते हुए आप देखेंगे पूरा वीडियो, तो मैं जो बोल रहा हूँ वो आप भी सुनेंगे। इस पर लिख लिख पूरी तो चीज़ रहा हूँ नहीं, लेकिन बोल जो मैं बोल रहा हूँ सुनेंगे आप, प्लस इस पर लिखा जा रहा है कैसे आया आपको समझ में आ जाएगा। तो जो ट्रिक्स आपको कंफ्यूज करेगा वो ट्रिक्स नहीं बताऊंगा, उसको डिटेल्स ही कर दूंगा। आप उस पर प्रैक्टिस करेंगे तो आप खुद ही जान जाएंगे कि ट्रिक्स वो कैसे इस्तेमाल हो जाएगा। तो ये हो गया टू वाई। अब यहाँ पुट कर दीजिए वाई की जगह टू एक्स, तो ये हो गया पंद्रह एक्स और ये टू एक्स कर देंगे तो फोर अट्ठाईस, कितना हो गया फोर्टी थ्री एक्स स्क्वायर, ठीक है। और यहाँ पे एक्स सात हो जाएगा और वाई की जगह तो ये चार, तो साठ, कितना हो गया सड़सठ एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर कट गया फोर्टी थ्री सिक्सटी, मतलब इसको लेकर यहाँ पे वाई की जगह रख देना है।
और जो भी आएगा ये आप लिख देना forty three sixty seven, forty three sixty seven. तो इस ट्रिक्स को डायरेक्ट मैं यूज़ करता तो शायद आप कंफ्यूज हो जाते, इसलिए मैंने बता दिया क्या करना है। ये देखिए इतना बटा इतना इक्वल टू इतना बटा इतना है, तो नीचे वाले पार्ट्स को यानी कि डिनोमिनेटर्स को न्यूमरेटर में एक बार जोड़ देना है और न्यूमरेटर्स में से ही डिनोमिनेटर घटाकर नीचे लिखना है। तो फर्स्ट बार में ये आया x y x plus y x minus y और थ्री माइनस वाई। फिर प्रोसेस को वही किया तो जोड़ दिया तो यहाँ टू एक्स आएगा और टू वाई। अगर ये कंफ्यूज हो रहा है तो मैं बता देता हूँ, x plus y plus x minus y, y y cut जाएगा, एक्स हो जाएगा टू, टू एक्स, और x plus y minus x और प्लस वाई, देखो इसको एक्स प्लस वाई माइनस और इसको करेंगे तो ये माइनस हो जाएगा और ये वाई प्लस हो जाएगा, तो टू वाई हो गया। तो यहाँ पे आ गया, यहाँ थ्री और प्लस करना है माइनस वन, तो थ्री प्लस माइनस वन ये हो गया टू, और जब माइनस करेंगे तो यहाँ माइनस आएगा तो माइनस माइनस प्लस तो ये हो जाएगा फोर, जो कि यहाँ लिखा हुआ है। और ये मैं डायरेक्ट करता, लेकिन यहाँ अगर डायरेक्ट करता है, मैं मुझे ये पता है कि हम प्रोसेस करेंगे तो क्या आएगा और इसमें प्रोसेस करेंगे तो क्या आएगा, ये आपको समझ में आ जाएगा। लेकिन आपको एक चीज़ मैं बता देता हूँ, और वो क्या बता देता हूँ कि ये जब भी ऐसा एक दूसरे का अल्टरनेट दिया रहेगा, वो ट्रिक्स मैं बता देता हूँ, यहाँ डिटेल्स कर दिया है, आप कर लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। लेकिन बता भी देता हूँ कि जब ये प्रोसेस है ये हमेशा एक्स बाई क्या आएगा, एक्स बाई वाई ही आएगा। लेकिन अब इधर के जोड़ घटाव में क्या आपको करना है, तो वहाँ ये करना है कि इनका एडिशन कितना होता है ट्वेंटी टू, माइनस कितना होता है एट, तो उनको इसके एडिशन सब्ट्रैक्शंस में से डिवाइड करना पड़ता है, क्योंकि <clears throat> जब हमको डायरेक्ट लिखना होता है तो हम लिखते हैं x by y equal to, इनको जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा छियासठ हो जाएगा, घटाएंगे तो कितना हो जाएगा वो हो जाएगा माइनस आठ, और मल्टीप्लाइड हम कर देते हैं क्योंकि इसका माइनस करना है, उल्टा करना है, डिवाइड करना है, तो ट्वेंटी टू से और, और इसके साथ साथ हमको क्या करना होता है, ये जो कट के आएंगे ना उसको मैं जोड़ता और ये थ्री हो जाएगा, ये कट जाएगा तो उसको मैं जोड़ता वन और थ्री प्लस वन और टू बाई फोर। हम ये डायरेक्ट लिखते, हम ये डायरेक्ट लिखते, लेकिन जब वो ऐसा लिखते तो आपको वो समझ में नहीं आया आता, इसलिए हमने ये इसको करके दिखा दिया। हमारा व्यू है कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा समझ में आए। अगर आपको समझ में आता है तो आप एक तरह के क्वेश्चन, उस तरह के क्वेश्चन कहीं भी मिलेगा आप कर लेंगे। केवल हम एक ट्रिक्स कर देते हैं और वही ट्रिक्स हर जगह आप अपनाते हैं, इसको पता ही नहीं होता कि कैसे हमने डिवाइड किया है, तो फिर प्रॉब्लम हो जाती। तो ये मैं डायरेक्ट कर देता, लेकिन वहाँ आप कंफ्यूज होते, इसलिए मैंने डिटेल्स करके आपको दिखा दिया।
तो यही है मेरे आग्रह है कि वीडियो को सब्सक्राइब, चैनल्स को सब्सक्राइब करें, इसको ग्रोथ करवाने की कोशिश करें। वो तो हम लोगों का प्रोसेस थोड़ा स्लो है, अगर ऐसा होता है तो हम सब कुछ लेकर आएंगे। इसके अलावा भी आप अगर कोई क्वेश्चंस भेजते हैं ना, मेरे पास बहुत टाइम नहीं है, लेकिन इसी टाइम्स में आप जब क्वेश्चंस भेजेंगे तो वो आपके ही क्वेश्चंस को मैं सॉल्व करूँगा। ये आप क्वेश्चंस नहीं भेजते हैं इसलिए मैं अपना क्वेश्चंस करता हूँ। आप क्वेश्चंस भेजेंगे तो वही क्वेश्चंस सॉल्व किया जाएगा और उसको डिटेल्स में हम बताएंगे अभी। बाकी हम लेकर आएंगे, उसमें ट्रिक्स बताएंगे, उस ट्रिक्स पे आप क्वेश्चंस कीजिए और जो भी प्रॉब्लम्स आता है हमसे पूछिए। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चंस पे। इसमें दिया हुआ है कि पिता पुत्र की वर्तमान आयु का अनुपात क्रमशः टू अनुपात फाइव है और माता की वर्तमान आयु जो है पिता की वर्तमान आयु से तीन वर्ष कम है। ठीक है, तो माता और पुत्र और माता की वर्तमान आयु क्या है, थ्री अनुपात सात है। तो पुत्र की वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। इसको इसमें ट्रिक्स है, डायरेक्ट ट्रिक्स इस्तेमाल हो जाएगा, आपको समझ में भी आ जाएगा, इसलिए मैं इसको ट्रिक्स सही करूँगा। डिटेल्स में जानना हो तो फिर तो मैं कहा ना कि हमारे पेड क्लासेस को ज्वाइन कीजिए, वो एक साल का कोर्स होता है और उसमें ज्वाइन करेंगे तो एक साल तक आपको जितने भी एग्जाम्स आए कोई दिक्कत नहीं है, मैथ सेक्शंस में किया जाएगा। अगर कोर्स को लेकर करते हैं तो फिर वो कोर्स जहाँ तक जब तक वैलिड है तब तक आपको करवाया जाएगा। केवल मैथ को कंप्लीट करने के लिए करते हैं तो पूरे एक साल होता है, एक साल में उन उन्नीस चैप्टर्स को डिटेल्स में पढ़ाया जाता है, उस पर प्रैक्टिस करवाया जाता है और जो जो डाउट्स है वो क्लियर किया जाता है। तो चलिए, सबका अलग अलग भी आप जुड़ सकते हैं, रीजनिंग के लिए अलग जुड़ सकते हैं, मैथ के लिए अलग जुड़ सकते हैं, पूरे कोर्स के लिए अलग जुड़ सकते हैं, वो सारी व्यवस्था हमारे पास है। तो चलिए इसको आ, करते हैं। इसमें क्या ट्रिक्स है तो ये देखिए, जब इस तरह का दिया रहे कि पिता पुत्र का, पुत्र माता का, और उन दोनों में डिफरेंस दिया रहेगा तो आपको करना क्या है। यहाँ पहले पिता पुत्र है तो ये दो है उसका, और यहाँ भी पहले पुत्र है तो ये तीन है उसका। अब दो लोग जो है ये फाइव और सेवन वाला टर्म्स जो है, ये टर्म्स माता और पिता का है, तो इन दोनों में जो डिफरेंस है वो दे दिया गया है आपको पहले ही। ठीक है, तो आपको डायरेक्ट करना क्या है कि डिफरेंस दोनों का आ गया है, वो हम वो टर्म्स ले लेना है। आप पुत्र का निकालना है, चूँकि पुत्र का निकालना है, माता का निकालना होता या पिता का निकालना होता तो वो ट्रिक्स अलग होता, क्योंकि यहाँ दोनों में पुत्र है। और ये आप देखेंगे कि ये ट्रिक्स तभी इस्तेमाल होगा जब दोनों रेशियो में जिसका निकालना है वो शामिल हो और बाकी दो लोग का डिफरेंस दिया हो। ठीक है, ये ध्यान कर नोट करके लिख लें कि जिसका निकालना हो वो दोनों रेशियो में शामिल हो, ठीक है। और इधर हो चाहे उधर हो उससे फ़र्क नहीं पड़ता है, जो उसका रेशियो होगा उसी टर्म्स को हम लोग लेंगे। और बाकी जो बच गए, जैसे इसमें पिता और इसमें माता और दोनों का डिफरेंस दिया गया है, ठीक है। तो वो ट्रिक्स क्या है कि पुत्र वाले दोनों रेशियो को दो गुणे तीन और डिफरेंस जो आया है उसको इन दोनों को मल्टीप्लाइड कर देंगे और ये आंसर हो जाएगा। इतना इजी ट्रिक्स है और ये सब पे लागू होगा। लेकिन ट्रिक्स के एक कंडीशंस को जान लें। वो क्या है कि तीन लोग हैं, उसमें से दो लोगों के रेशियो अलग अलग, दो लोगों का अलग अलग करके, पहला दूसरा दूसरा तीसरा, और उसमें पहला वाले में <coughs> जो है दोनों रेशियो में जो व्यक्ति शामिल है, दूसरा वाला हो तीसरा वाला हो चाहे पहला वाला हो शामिल हो। जैसे कि पहला दूसरा का पहला तीसरा का रेशियो दिया हो और दूसरे तीसरे का डिफरेंस दिया हो, और पहले का अमाउंट्स या फिर एज जो कुछ भी निकालना हो तो ये डायरेक्ट ट्रिक्स इस्तेमाल कर लेंगे। दोनों रेशियो में जो उसका रेशियो है उसका मल्टीप्लिकेशन और डिफरेंस जो दिया है उसका मल्टीप्लिकेशन, ये किसी के साथ अप्लाई हो सकता है। जैसे मान लो पहला दूसरा का दिया, दूसरा तीसरा का दिया, पहला तीसरा का डिफरेंस दिया और दूसरे का निकालना है तो भी ये इस्तेमाल होगा। पहला दूसरा का दिया, दूसरा तीसरे का दिया, ठीक है, पहला तीसरा का दिया, दूसरे तीसरे का दिया, तो तीसरा इसमें इन्वॉल्व है, पहले दूसरे का डिफरेंस दिया, तीसरा का पूछ रहा है तो ये डायरेक्ट निकल सकता है। बाकी के लिए और सारे ट्रिक्स भी है और डिटेल्स में भी निकाला जाता है। आप डिटेल्स में निकाल कर देखेंगे तो आखिरी में आपको यही आएगा, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तीसरा चौथा क्वेश्चन पे आ गए हम लोग। चौथा क्वेश्चन है, एक लड़के के पास एक बैग है जिसमें एक रुपये पचास पैसे और पच्चीस पैसे के सिक्का है और सिक्कों का अनुपात है एक अनुपात आधा अनुपात वन थर्ड, ठीक है। तो इसको आ, दो पार्ट्स में बांट लेंगे हम और तब करेंगे कैसे। और देखिए इसमें एक मिसप्रिंट हो गया है कि इसमें दिया ही नहीं है कि कितना कितना है, तो हम आंसर्स निकाल कर आपको बता देते हैं। यहाँ जो भी होगा वो उसमें आएगा, वो आंसर्स आप भर लेना। और पता ना अगले क्वेश्चंस में किया है मैंने कि नहीं लिया है, तो नहीं भी लिया होगा तो हम निकाल कर आप उसको दिखा देंगे। चलिए, तो ये इसको हम ट्रिक से बनाकर बता देते हैं। सबसे पहले क्या करना है कि आपको जो <clears throat> ये वैल्यूज दिए गए हैं उनको एक यूनिट में कन्वर्ट करके रेशियो निकाल लें। तो वो दो पैसे में है और ये क्या है, रुपये में है, तो इसको भी पैसे में कर देंगे तो हंड्रेड हो जाएगा। तो हंड्रेड, फिफ्टी और ट्वेंटी फाइव यानी सौ, पचास और पच्चीस का रेशियो होगा कितना, फोर टू वन, ठीक है। और इनका भी इंटीजर्स में रेशियो करने के लिए एक हाफ और वन बाई थ्री है, तो इन दोनों के एलसीएम निकाल कर उसको मल्टीप्लाइड कर देते हैं। तो दोनों का एलसीएम होगा छः और एक मल्टीप्लाइड करेंगे तो ये छः हो जाएगा, और इसमें छः मल्टीप्लाइड करेंगे तो तीन हो जाएगा, इसमें छः मल्टीप्लाइड करेंगे तो दो हो जाएगा। तो दोनों के रेशियो को अब क्या करना है, आपको प्रोडक्ट कर देना है। तो ये हो जाएगा चौबीस, ये हो जाएगा छः और ये हो जाएगा दो। अब इनमें कॉमन, मैंने अभी इससे पीछे क्वेश्चंस गया, पहला वाला क्वेश्चंस, तो उसमें मैंने कहा कि रेशियो हमेशा लिस्ट फॉर्म में होता है, उसमें कोई कॉमन फैक्टर्स नहीं होते हैं। तो देखिए इसमें कॉमन फैक्टर टू है, तो इसको कन्वर्ट कर देंगे, ये कितना हो जाएगा टू ट्वेल्व थ्री वन, टू से डिवाइड हो गया। अब ये रेशियो कंप्लीट हो गया, इसमें कोई कॉमन फैक्टर्स नहीं है। अब इनको क्या कर देते हैं, जोड़ देते हैं, सोलह हो गया। अब जिसकी संख्या निकालनी है, किसकी संख्या निकालनी है, पचास वाले की, ठीक है। तो पचास पैसे को चूंकि यहाँ पे जो टोटल दिया हुआ है जिसका हम इस्तेमाल करेंगे ये रुपये है, तो पचास पैसे को रुपये बनाने के लिए दो चाहिए। तो सबसे पहला मल्टीप्लिकेशन टू का, क्योंकि ये रुपये में है, ठीक है, तो दो। और दूसरा मल्टीप्लिकेशन क्या होगा, तो ग्यारह सौ बीस और डिवाइडेड ये जो टोटल सम आया है ये, ये सोलह, ये कट जाएगा सत्तर बार में। अब दूसरा चीज़ देखना क्या है कि पचास पैसे वाले का रेशियो कौन सा था, ये तीन था, तो ये इसमें मल्टीप्लाइड करना है तीन का। आइए सबको मल्टीप्लाइड करेंगे तो ये आएगा चार सौ बीस रुपये। अभी ये नंबर तो बहुत ख़राब आया है, लेकिन क्या करें, यही आंसर होगा, ठीक है, चार सौ बीस। तो इसमें से कहीं पे भी एक चार सौ बीस होगा, और कुछ भी होगा, और कुछ भी होगा, और कुछ भी हो सकता है, कुछ भी। तो एक चार सौ बीस वाला है, उस पर आप रख सकते हैं इसकी वैल्यूज। पहले मैंने इसलिए नहीं लिखा कि मुझे नहीं पता कि क्या आंसर्स है, तो बाकी आंसर्स को आ, एक आ गया तो वो ले लिया, बाकी कुछ भी लिख देंगे, वो तो हो जाएगा। ट्रिक्स क्या है आप देख, एक बार फिर से समझ लें। एक यूनिट्स में करके उनका रेशियो निकालिए, फिर जो उनके रेशियो दिए गए हैं उनका रेशियो निकाल कर दोनों को मल्टीप्लाई कर दीजिए, उसको रेशियो में कन्वर्ट कर दीजिए प्रॉपर रेशियो में। और उसके बाद देखिए अगर पच्चीस निकालना होता तो यहाँ चार, सौ वाले का एक रुपये वाले का निकालना होता तो एक, ये ध्यान रहे, क्योंकि ये रुपये दिया, अगर यहीं पैसे दिया रहता तब तो कुछ नहीं, वो डायरेक्ट आंसर से निकलता, तब इसकी मल्टीप्लिकेशन की ज़रूरत नहीं होती। लेकिन ये दिया हुआ है क्या चीज़, रुपये, तो रुपये में कन्वर्ट करेंगे तो रुपये वाला निकालना होता तो यहाँ एक, बाकी ये दोनों ये सेम रहता सब में, total divided sum of the ratios. और ये वाला जो टर्म्स है यहाँ से लेंगे, रुपये का निकालना होता तो बारह, पचास पैसे वाला निकालना है तीन, पच्चीस वाला निकालना होता तो एक। तो ये चेंज होगा इस रेशियो के अनुसार, उसमें कहाँ उसका रेशियो है। और <clears throat> ये चेंज होगा रुपये के अनुसार, रुपये निकालना है तो एक, पचास पैसे निकालना है तो दो, और पच्चीस पैसे का निकालना होता तो चार, और वो सबको मल्टीप्लाई कर देंगे, जो आएगा वो आपका आंसर। ठीक है, चलिए <clears throat> यहाँ पे क्वेश्चन नंबर पाँच। अब क्वेश्चन नंबर पाँच में क्या कहता है, ए बी सी का सम और ए बी का सम और बी सी के सम का रेशियो दिया हुआ है अट्ठारह आठ तेरह, और ए सी दिया हुआ है पंद्रह। तो सी माइनस सी और ए माइनस बी के रेशियो ज्ञात करना है, इसमें दिया हुआ है तो खैर ये तो सही है। अब आ जाते हैं कि यहाँ पहले ट्रिक्स क्या है, और इस ट्रिक्स में भी थोड़ा सा आपको कन्फ्यूजन होगा तो उसको मैं डिटेल्स में यहाँ थोड़ा सा बता दूंगा। पहले ट्रिक्स देख ले क्या है। ये जब भी एक प्लस में दे दे, बाकी ये दो दो के प्लस में दे, उनका रेशियो में दे, चाहे अलग से एक वैल्यू दे, एक देगा ऐसे ही दो का रेशियो कर देगा, एक का वैल्यू दे कर देगा। तो आप उसमें ए निकालेंगे, वो क्या होगा, तो ये पूरा जो है इसका रेशियो क्या है अट्ठारह, और उनमें से ए निकालना है तो बी और सी वाले का देखो रेशियो कितना है तेरह, माइनस कर देंगे, ये हो गया पाँच। उसके बाद बी, ये A plus B plus C अट्ठारह ही है तो वो रहेगा अट्ठारह वाला, और बी तो ए और सी वाला देखे वो कितना है पंद्रह, माइनस कर देंगे, ये आएगा आ, तीन। और सी निकालना है तो ए प्लस बी वाला कितना है आठ है, तो वो हो जाएगा दस। और रेशियो आपको निकालना है C ratio A minus B, तो सी है दस और ए माइनस बी है दो, तो ये हो जाएगा पाँच रेशियो एक, क्योंकि लिस्ट में होना चाहिए वो यहाँ है। ठीक है, और ये आपको थोड़ा सा कंफ्यूज करेगा, तो कंफ्यूज करेगा तो इसको थोड़ा सा डिटेल्स में कर देता हूँ और कंफ्यूजन बिल्कुल आपकी क्लियर हो जाएगी। और इस तरह का जब भी क्वेश्चंस होगा बेझिझक आप इस आ, क्या बोलते हैं ट्रिक्स का इस्तेमाल करेंगे। देखिए आपको दिया हुआ है ए बी सी और यहाँ पे <clears throat> ए बी और यहाँ पे ए सी। अगर इसको हम करें कि A plus B plus C ratio B plus C ratio ए प्लस बी है, A plus B ratio B plus C is equal to eighteen eight thirteen, ठीक है। अब इसी चीज़ को यहाँ भी थोड़ा सा समझाऊंगा कि ये जब निकालेंगे तो कैसे होगा। अब यहाँ पे आ जाइए कि ए बी सी अट्ठारह कब, इसको मान लें अगर हम कॉमन रेशियो एक्स है चाहे के मान लिया, तो ए बी सी कितना हो जाएगा, A plus B plus C is equal to eighteen K, A plus B is equal to eight K और B plus C is equal to thirteen K. जब हम रेशियो में होता है ना, कॉमन रेशियो ले लेते हैं एक्स या के एन पी कुछ भी ले लेते हैं तो वो उसके टर्म्स में हो गया, ठीक है। और यहाँ पे ए सी पंद्रह दिया हुआ है, तो जब भी ये तीनों का सम हो और दो दो का अलग अलग कॉम्बिनेशन दिया हो तो इसको डबल कर देते हैं। डबल कैसे करेंगे, तो वो डबल करेंगे A plus B plus B plus C plus C plus A, double हो गया, दो बार सी दो बार ए दो बार बी, तो ये दोनों मिलाकर कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा ए प्लस बी प्लस अट्ठारह के है तो वो उधर हो जाएगा छत्तीस के, ठीक है। अब इसमें वैल्यू लिख सकते हैं हम, यहाँ पे है ए बी, ए बी वाला के कितना है, ए बी है एट के, तो एट के, बी सी, बी सी कितना है थर्टीन के, प्लस ए सी कितना है पंद्रह, तो वो केवल पंद्रह है। ये तीन भागों में बट के इसके वैल्यू यहाँ पे आ गया। आ ये हो गया है ए बी सी का ट्वाइस, तो यहाँ पे हो जाएगा अट्ठारह का ट्वाइस, मतलब यहाँ पे हो गया थर्टी सिक्स के, ये सबका मिलाकर, और इसको ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा ट्वेंटी वन के और प्लस फिफ्टीन, और यहाँ से सॉल्व करेंगे तो ये इधर आकर माइनस होगा fifteen K is equal to fifteen, तो के आ जाएगा वन, ठीक है। तो यहाँ पे हमने डायरेक्ट यूज़ किया है। अब इस ट्रिक्स में हम यहाँ की वैल्यू से आपको बताते हैं। ये आप देख लेंगे कि जो एक पहला वाला है अट्ठारह को छोड़कर इनके रेशियो अब प्लस जो दिया हुआ है उसका सम इसके डबल होता है कि नहीं होता है।
ठीक है, इसके डबल होता है कि नहीं होता है, डबल हो जाएगा तब डायरेक्ट आप इसको यूज कर दे सकते हैं। ठीक है, अगर चार गुना होगा तो ये जब यूज करेंगे तो ये टर्म्स जो आएगा ना वो टू के मल्टीप्लाइड हो जाएगा, के की वैल्यू यहाँ जो आएगा वो उसमें मल्टीप्लाइड होता रहेगा। तो जनरली वैसा देता है के की वैल्यू वन ही आता है, नहीं तो आपके पास पहले ही आप चेक कर लें इस ट्रिक को इस्तेमाल करने से पहले कि ये जो A plus B plus C वाले का दिया है उसको छोड़कर अब बाकी तीनों का सम उसके डबल हो रहा है कि नहीं। मतलब यहाँ अठारह दिया है तो इन दोनों को जोड़ेंगे तो वो छत्तीस होना चाहिए, आठ और तेरह इक्कीस और पंद्रह छत्तीस, अठारह दूना छत्तीस, तो एक इस्तेमाल करना है। और जब भी ऐसा क्वेश्चन देगा वो थ्री के की वैल्यू नहीं, सॉरी ऐसा नहीं आएगा कि उसको जोड़ेंगे तो इसके तीन गुना होगा, तो one point one by three by two से मल्टीप्लाइड करना पड़ेगा सारे वैल्यूज में, लेकिन ऐसा आता नहीं है। के की वैल्यू वन आएगा, टू आएगा, थ्री आएगा, इस तरह से आएंगे, और कभी भी पब्लिक नहीं आएगा। तो ये वन आया है <coughs> या फिर टू आएगा तो टू आने का मतलब कि अट्ठारह का चार गुना होगा, थ्री आने का मतलब अट्ठारह का छः गुना होगा। तो ऐसा आएगा नहीं, जनरली ये टू टाइम्स ही आता है और के की वैल्यू वन रखा जाता है और इस तरह से आप सब्सटीट्यूट कर सकते हैं। ऐसा 99% आता है। एक परसेंट में आएगा कि के की वैल्यू टू हो जाएगी, तो कुछ नहीं घबराना है, इसको जोड़ेंगे, अगर उसके चार गुना हो गया है तो इसको दो, दो गुना कर देते हैं, ये दस, छः और बीस हो जाता। ठीक है, बस कुछ नहीं बनता इससे, उससे ज़्यादा कुछ नहीं बिगड़ता और यही ट्रिक्स लग जाएगा। तो मेरा ऐसा मानना है कि मुझे इजी से इजी ट्रिक्स, और लगा कि आपको ये कंफ्यूज कर सकता है तो यहाँ मैंने आपको डिटेल्स भी कर दिया कि आप देखिए कैसे आ रहा है। अब के की वैल्यू जैसे वन आया है तो के की वैल्यू जब वन आ गया तो आप ये लिख सकते हैं यहाँ पे अट्ठारह के है तो इसकी वैल्यू हो जाएगी कितना, टू के आया था जब ऐसा किया के की वैल्यू, तो ये अट्ठारह इसकी वैल्यू हो जाएगी, आठ इसकी वैल्यू हो जाएगी और बी प्लस सी की वैल्यू तेरह और इसका पंद्रह दिया ही हुआ है। ठीक है, तो आप निकाल सकते हैं हम अलग अलग इनमें से माइनस कर करके। कैसे माइनस कर करके, तो ये देखिए A B A plus B plus C minus A plus B, अगर ऐसा लेंगे तो ये सी का वैल्यू होगा, सी का वैल्यू हो जाएगा ना, क्यों, क्योंकि ओपन करेंगे तो ए और बी कट जाएगा, सी बचेगा। तो इसका वैल्यू अट्ठारह है और इसका वैल्यू ए प्लस बी वाले का आठ है, तो सी की वैल्यू कितना हो जाएगा दस। तो इसी तरह से वो निकला हुआ है, तो ये डायरेक्ट हमने यहाँ पे यूज़ किया है उसको, तो डिटेल्स में भी आप जान लिए। तो मेरे उद्देश्य को आप जानिए, जैसे बार बार हम रिक्वेस्ट करते हैं कि आप लोग खुद चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों से भी सब्सक्राइब करवाएं, इसलिए कि हम भी चाहते हैं कि मेरा भी ग्रोथ हो, तभी हमारा मनोबल बढ़ेगा और हम अपना टाइमिंग आप इस पर ज़्यादा दे पाएंगे। तो इसलिए हम रिक्वेस्ट करते हैं। अगर आप ऐसा लगता है कि आपके एक सब्सक्राइब कर देने से आपका बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा तो कृपया न करें, कोई आप अपना नुकसान न करें। लेकिन अगर लगता है कि आपका कोई नुकसान है नहीं, जनरली वैसा है नहीं, सोच आपकी जैसी भी हो, मान लीजिए कि ये आपके लिए आपको नहीं पसंद आ रहा है, लेकिन आप एक सब्सक्राइब कर दीजिए। क्यों? क्योंकि जिसको पसंद आ रहा है वो उस बेचारे के लिए हम ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट ले पाएंगे, क्योंकि हमारे भी कुछ दायित्व है, हमारे पास भी कुछ जिम्मेदारियां हैं, तो उसको निभाने के लिए आर्थिक हमें सहायता होनी चाहिए, और वो यहाँ से हो नहीं रहा है तो बाकी तो मैं अपनी क्लासेस चलाता हूँ तो उससे हमें अर्निंग होती है, तो ज़्यादा टाइम तो हमें उधर देना पड़ता है। तो इसलिए आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आप एक सब्सक्राइब कर दें, ग्रोथ हो जाएगा तो हम यहाँ ज़्यादा समय देंगे, ज़्यादा समय देंगे तभी ज़्यादा कंटेंट लेकर आ पाएंगे। और ये फैक्ट्स है कि अगर आप इसको ट्रिक्स को इस्तेमाल करते हुए सॉल्व करते हैं और हमसे जुड़ते हैं तो जो जो पोर्शन मैं लेकर आऊँगा उसमें सारे लोग सारे लोग गारंटी के साथ हंड्रेड परसेंट होंगे। तो कहने का मतलब ये नहीं कि हमने हंड्रेड परसेंट का सिक्योरिटी दी, आप देखो चाहे मत देखो पूरा, आप एक बार केवल सब्सक्राइब कर दिए हो तो आपका हो जाना चाहिए था, ऐसा नहीं होगा। सब्सक्राइब करना है, दोस्तों से सब्सक्राइब करवाना है, उसमें हमारी बेनिफिट है और हमें बेनिफिट होगा तो हम यहाँ ज़्यादा समय देंगे, ज़्यादा समय देंगे तो ज़्यादा कंटेंट लेकर आएंगे। तो इसलिए आपके एक सब्सक्रिप्शन और आपके दोस्तों के सब्सक्रिप्शन की हमें ज़रूरत है। लेकिन जिसको ज़रूरत है कि हम कंप्लीट हंड्रेड परसेंट करें, तो जो भी मैं कंटेंट लेकर आता हूँ, जैसे अभी मैथ के लेकर आ रहा हूँ, ग्रोथ होगा तो और भी सारे लेकर आएंगे, रीजनिंग का, लैंग्वेज का, और जो कंटेंट मैं लेकर आता हूँ आप पूरी तरह से वीडियो को देखें और आपको जो भी प्रॉब्लम्स आ रहा है हम तक पहुँचाएँ और प्रैक्टिस करें। हंड्रेड परसेंट गारंटीज के साथ आपका उस सेक्शंस में तो क्वेश्चंस बहुत कम चांसेस है, वन परसेंट के चांस होंगे कि शायद आप छोड़ पाएंगे, अन्यथा नाइन्टी नाइन परसेंट आप करके ही आएंगे, ये हमें पूरा विश्वास है और आप सक्सेस होंगे। जो भी मैं कंटेंट लाता हूँ इसकी गारंटी मैं ले सकता हूँ। कब? जब आप पूरी तरह वीडियो को देखें और उस ट्रिक्स को इस्तेमाल करते हैं, उस तरह के जितने क्वेश्चन है उसको प्रैक्टिस करें और जिस जिस क्वेश्चन में आपको प्रॉब्लम आ रहा है वो हम तक पहुँचाए। तो फ्रेंड्स, फिर से एक बार रिक्वेस्ट करते हुए कि आप वीडियो देखें या ना देखें, आप तक वीडियो पहुंचता है तो एक सब्सक्राइब जरूर कर दें। इससे जो इस वीडियो को देखता है पूरी तरह से या हमसे जुड़ा हुआ है या हमसे जुड़ना चाहता है उसके लिए बेनिफिशियल है, आपका कुछ नहीं जाएगा। आप एक सब्सक्रिप्शन दे देंगे तो वो दूसरे को जो जानने की कोशिश कर रहा है उसको, उसके लिए आपका वो एक दान हो जाएगा, उसके लिए एक आपका एहसान हो जाएगा। ठीक है, तो आप वीडियो को सब्सक्राइब ज़रूर करें।
लाइक शेयर भी करें, अपने दोस्तों से भी सब्सक्राइब करवाएं। अगर आप इंटरेस्टेड नहीं हैं तो कोई बात नहीं, आप वीडियो को पूरा ना देखें, लेकिन जो लोग इंटरेस्टेड है या फिर जो लोग चाहते हैं कि सेक्शंस में हमें आ, मिले बढ़िया मार्क्स, तो वो वीडियो को पूरा देखें और कमेंट शेयर भी करते रहें। ओके, तो आज के वीडियोज़ में हम लोग इतना ही देखेंगे, फिर अगले में हम अगला कंटेंट लेकर आएंगे और तब तक के लिए आप सबका धन्यवाद। जय हिंद।